असलाम उलिकुम दोस्तों आप सब लोगों को खुश्याओं अदीद करते हैं आपके अपने चैनल दिस्टी डोक्टर में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जैने के खुश्खकुबाणे के आपके सिहत के लिए हरानकुन फायदे खुश्बाणे तक्रीव हर किसी को ही पसंद होती है यह फिल गर्मियों में दस्थैाब होता है मगर खुश खुबानी में खुबानी हर मोसमें दस्तियाब होती है अगर इस सहत अदाल में रहकर खाया जाए तो ये आपके सहत के लिए इंतहाई फाइदमन्द थाबित होती है तो ऐसे ही चंद फाइदे आपको आज की स्वीडियो में में आपको बताने चाह रहे है खुश खुबानी आईरन के हसूल का अच्छा दरिया है जो के अनीमिय से लड़ने में मदद देता है जिसे जिसम में खुण की कमी दूर करने में मदद मिलती है इसमें मदद कॉपर आईरन को जजब करता है इस तरहां रोजाना चंद दाने खुश खुबानी खाने से हीमो बलबन मनने में मदद मिलती है जिसे एनीमिय का खतरा कम होता जाता है नमबर टू, कबस से निजाद दिलाए फुशकोबानी में पैक्टीन नमी जूस मजूद होता है जबके सेललोस भी मुजूद होता है जो के जलाब कश असरात के बाद कबस से निजाद दिलाता है सेललोस हल ना होने वाले फाइबर की तरहां काम करता है जबके पैक्टीन कबस को दोरान जिसम में पानी के लेवल को मतवाजनी करता है नमबर थरी नजामे हाजमा बहतर करे फुशकुबानी को खाने से कबल खाना नजामे हाजमा को बहतर करने में मदद करता है जिससे खाना जल्द हdramatic हसम हो जाता है हो नजाम हाणिमा बेहीतर तरीके से काम करता है नमर फूर, बुखार की शिदद कम करे खुश को बानी की शिदद कम करने में भी मदलगार है इसे इपानी में डाल कर शेहत के साथ मिला कर अच्छी तरह निचोंडने के बाद इस्पाने को पीना प्यास को भी कम करता है और बखार की शिद्दत में भी कमिलाता है खुश खुबानी का जूस सूरज की जौँ से होने वाले जिलन और चिंबल बगारा के लाज के लिए मुफीद है इसके अलावा ये कील महासों के साथ मुटदत देगर जिल्दी मसाइल को भी हल करने के लिए इंतहाई मुफीद है खुबानी का पेस चाहरे पर लगाना दाग धबों को खतम करने और जिल्द को नरग मनाने के लिए मुफीद होता है खुबानी का एक बड़ा फाइदा दिल की धरकन को रेगुलेट करना है खुबानी जिसम के लिए पॉटाशiम के हसूल का अच्छा जरिया है पॉटाशiम एक मंडेल है जो के जिसम में सेयाल केत्वादन को रेगुलेट करता है जिससे हम cells function ठीक काम करते हैं दिल की धर्कन बेहतर होती है जिससे दिल सहतमन रहता है बिनाई को बेहतर करें उसको माने में वाटमन A मजूद होता है जो कि अच्छी बनाई के लिए जुरूरी जुस है वाटमन A ऐसा ताकजवर अंटी ऑक्सिडेंट है जो कि जिसमें गर्दिश करने वाले free radicals को खारिज करने में मदद देता है जबके खुलियात और टिशिस के सहत को भी बहतर करता है free radicals इंसाने के लिने को नुकसान पहुँचा सकते हैं जिससे इंसान की बिनाई मुतासिर होती है फुश्कोबाने में केले के मुकाबले में तीन गुना ज़्यादा potassium मुझूद है जबके नमक ना होने के बराबर होता है जो के इसे blood pressure सहत मन सता में रखने में मदद देने वाली सोगाद बना देती है Muscles मनाई potassium metabolism को बेहतर बनाने के साथ tissues के सहत के लिए भी फाइदमन है ये अमल मसल्स बनाने के लिए बहतरीन है इस सोगाद से जिसम में इसिट की सता को regulate करने में मदद मिलती है जो के protein के जदब होने का बेहतरीन अमल है और मसल्स को बेहतर बनाने के लिए फाइदमन होता है तो इस थना खुशकुबाने को इस्तमाल करके आप ये फाइदे हसल कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं आपको ऐसी है मजीद हैल टिप्स वाली वीडियो मिलती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा हमारी वीडियो को लाइक किया करें अपनी दोस्तों फैमिली के साथ लाजमी शेयर किया करें ताकि वो भी इससे फाइदा उठा सकें अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल हमें दीजिएगा अजाज़त मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज